आज की वीडियो में बात करेंगे कि पांच ऐसे क्वेश्चन जो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं ब्रेस्ट से रिलेटेड, जैसे कि breast size, breast shape, breast pain और आफ्टर प्रेगनेंसी और प्रेगनेंसी के दौरान जो ब्रेस्ट में चेंजेस होते हैं क्या वो हमेशा रहेंगे या फिर वो पहले जैसा शेप ले सकते हैं। ये बहुत सारे क्वेश्चन जो है आज के वीडियो में उसके आंसर्स दूंगी। वीडियो जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए अंत तक बने रहिएगा। हाय गाइस, मैं हूं प्रीति और आप सभी का pihu prince world में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मैं जितन जैसे ही मैं ना सारे वीडियोस अपलोड करूँ आपको जल्द से जल्द नोटिफिकेशन मिल जाए। ये वीडियो शुरू करते हैं। First question related breast size. कई न्यूली मदर और या फिर प्रेगनेंसी के दौरान जो चल रही है मदर्स, उनके मन में ये आता है कि जो मेरे ब्रेस्ट का जो साइज़ है वो जो चेंज हो रहा है क्या वो वैसा ही रहेगा, परमानेंट रहेगा या उसमें चेंजेस होंगे या फिर मेरा जो ब्रेस्ट साइज़ पहले था वैसा हो जाएगा। इसका आंसर ये रहेगा कि अगर आप breast feeding मदर है तो आपके ब्रेस्ट में जो मिल्क है वो फुल होता है, फिर एम्प्टी होता है, फुल होता है, एम्प्टी होता है। ये है ना एक अलग से स्ट्रेचनेस होती है ब्रेस्ट में, जिसकी वजह से जो ब्रेस्ट साइज़ है वो बढ़ जाती है breast feeding के दौरान। बट जब आप breast feeding बंद कर देते हो बच्चे को पिलाने का, तो आपका जो ब्रेस्ट है वो पहले जैसा जैसा आप प्रेगनेंसी से पहले था वैसे ही आ जाता है शेप में और साइज़ में। प्रॉपर एक्सरसाइज होगा तो ही आता है, नहीं तो वैसा ही हो रहता है। फिर भी आप नोटिस करोगे कि वो टाइटनेस नहीं रह गई है जैसा पहले था। वो इसलिए क्योंकि जो हम ब्रेस्ट फुल होता है और एम्प्टी होता है ना, उसकी वजह से एक है ना अलग सा सैगिनेस आ जाता है ब्रेस्ट में, वो परमानेंट रह जाता है। और प्रॉपर एक्सरसाइज के बाद आपका जो ब्रेस्ट है वो प्रॉपर साइज़ में भी आ जाता है और पहले जैसा भी हो जाता है। आपका जो ब्रेस्ट साइज़ है ना वो प्रेगनेंसी के दौरान ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट बढ़ता है, फिर breast feeding के दौरान भी ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट बढ़ता है। वो तो इतना जो बढ़ गया है ब्रेस्ट, उसे कम करने में थोड़ा टाइम लेगा। जब कब आपको करना है ये सारी एक्सरसाइज, आप जब बच्चे को दूध पिलाना बंद कर दे पूरी तरह से, तब से आपको ये सारी जो एक्सरसाइजेस है ब्रेस्ट एक्सरसाइजेस वो शुरू करनी है। थोड़ा टाइम लेगा आपका जो ब्रेस्ट है नॉर्मल साइज़ में आना है, जैसा पहले था प्रेगनेंसी से पहले वैसा वापस आने में टाइम लेगा। पर फिर भी आपको ध्यान में रखना है कि एक सैगिनेस तो बनी रहेगी। अब चलिए बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन ब्रेस्ट पेन के बारे में। ब्रेस्ट पेन जो है प्रेगनेंसी के दौरान से ही शुरू हो जाती है। वो इसलिए क्योंकि जो आपका ब्रेस्ट है ना अपने आप को प्रिपेयर कर रहा है बच्चे के लिए दूध बनाने के लिए।
तो वो twenty to thirty percent extend हो रहा है, मतलब कि बढ़ रहा है, तो उस बढ़ान के वजह से आपके ब्रेस्ट में हल्का हल्का पेन रह सकता है। और ये जो पेन है वो एकदम नॉर्मल है, आपको इसके टेंशन नहीं लेना है। और जब हम breast feeding चालू कर देते हैं ना उस टाइम पे भी पेन होता है, क्योंकि उस टाइम पे भी हमारा जो ब्रेस्ट है वो इन्हेंस होता है, इंक्रीज़ होता है। बहुत सारा मिल्क भरने के बाद वो थोड़ा सा बढ़ जाता है, उस वजह से इंगॉर्जमेंट के वजह से आपको पेन होता है। कभी कभी निपल क्रैक हो जाता है, कभी कभी बच्चे ने सही से लैच नहीं करते तो निपल पेन होता है। कभी कभी है ना कोई डक है ना सही से वर्क नहीं कर रही होती है, इसलिए वहाँ पर पेन होता है, या फिर निपल एरिया पे घाव हो गया है तब पेन होता है। अब चलिए बात करते हैं कि आप प्रेग्नेंट नहीं हैं और breast feeding मदर भी नहीं है, तभी भी आपके बच आपको कब पेन हो सकता है। जब आप अपने पीरियड्स के दौरान पे हो ना तो उस टाइम पे भी आपको अपने ब्रेस्ट में पेन हल्का हल्का सा फील हो सकता है। ये थोड़े टाइम के लिए होता है क्योंकि हार्मोन्स इम्बैलेंस होते हैं उस टाइम पे, उसके बाद नॉर्मल हो जाता है। अगर आपका नॉर्मल नहीं हो रहा है, नॉर्मली भी पूरे मंथ में आपको वहाँ पर हाथ लगाने पे दर्द हो रहा है, तब आपको एक बार डॉक्टर को दिखाना चाहिए क्यों पेन है। थर्ड क्वेश्चन जो सबके मन में ये आता है कि हमें कौन से टाइप की ब्रा पहननी है ताकि हमारा जो ब्रेस्ट है वो कंफर्टेबल हो और हम कंफर्टेबल हो। इस रिलेटेड मैं एक चीज़ कहना चाहती हूँ कि अगर आप प्रॉपर फिटेड ब्रा पहनोगे ना तो आपको जो ब्रेस्ट सैगिंग की प्रॉब्लम है वो नहीं होगी। अगर आप प्रेगनेंसी या फिर breast feeding के दौरान नहीं हो तो नॉर्मल हो तो आपको प्रॉपर फिटेड ब्रा पहनना है, क्योंकि इससे ना ब्रेस्ट सैगिंग जो है वो नहीं होगी। और प्लस अगर आप है ना स्मॉल साइज ब्रा पहनोगे तो आपके जो ब्रा ब्रेस्ट है वो अजीब से दिखेगी। ऐसे क्लॉथ चुने कि जो आपको प्रॉपर फिट हो और ऐसी ब्रा चुने कि जो आपको प्रॉपर फिट हो। अगर आप प्रेगनेंसी के दौरान पूछोगे मुझसे तो स्पेशली आप स्पोर्ट ब्रा आती है ना जो पतली स्लिप की होती है वो पहन सकते हो, जिससे आपको है ना अनकंफर्टेबल जो फील होता है ब्रा से, क्योंकि आपके ब्रेस्ट की जो साइज़ है वो बढ़ रही है और उसके बाद उसकी वजह से आपको एक अलग सा अनईजीनेस फील होता है, तो उस दौरान आप स्पोर्ट्स ब्रा पहन सकते हो, उससे आपको तकलीफ़ नहीं होगी। अगर आप breast feeding मदर है तो आपको है ना breast feeding जो ब्रा आती है ना वो पहनना चाहिए, जिससे है ना आप ब्रा भी पहन लो और बच्चे को मिल्क भी पिला सको, ताकि आपका जो ब्रेस्ट है वो ज़्यादा सैगी ना हो और ज़्यादा इन्हेंस ना हो, उसे अच्छे से सपोर्ट मिल सके, क्योंकि आपका जो ब्रेस्ट है फुल होता है, फिर उसके बाद श्रिंक होता है, फुल होता है, उस टाइम पे फुल होने की वजह से ना वो सैगीनेस फील करने लगता है, ज़्यादा ग्रेविटी की वजह से वो नीचे की तरफ आने लगता है। अगर प्रॉपर साइज़ की ब्रा पहनोगे तो ये सारी चीज़ें नहीं होगी। नंबर फोर, बहुत लोगों के मन में ये क्वेश्चन आता है कि हम किस तरह से चीज़ें करें कि हमारा जो ब्रेस्ट है वो फर्म हो, टोन्ड हो।
आपको प्रॉपर ब्रा पहनना है, मतलब कि सही तरीके से ब्रीदेबल ब्रा पहनना है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, आपको प्रॉपर डाइट रखना है। तीसरी चीज़, आपको वहाँ की जो बहुत सारी एक्सरसाइजेस है वो करनी है ताकि आपका जो ब्रेस्ट है वो अच्छे तरीके से रहे और अच्छे से टोन रहे। एक चीज़ याद रखिएगा, जो सैगिनेस हो चुकी है वो है ना थोड़ा टाइम लेगा कम होने के लिए, और जो सॉफ्टनेस है वो बरकरार रहेगी, टाइटनेस नहीं रहेगा, मतलब बहुत कम रहेगा, ज़्यादा नहीं रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, बहुत लोगों के मन में आता है कि मेरा एक ब्रेस्ट जो है थोड़ा बड़ा है और एक ब्रेस्ट छोटा है, क्या ये नॉर्मल है? Most of ninety five percent females का जो ब्रेस्ट साइज़ है वो एक बड़ा होता है और एक छोटा होता है, इसलिए ना ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। और आप बोलोगे कि पहले तो मेरा ब्रेस्ट साइज़ जो था वो नॉर्मल था, breastfeeding के दौरान जो है मेरा जो ब्रेस्ट साइज़ है वो बड़ा हो गया है एक और एक छोटा हो गया है। फ्रेंड्स, वो इसलिए होता है क्योंकि जो बच्चा है ना कभी कभी एक ब्रेस्ट से ज़्यादा प्रीफर करता है दूध पीना और दूसरे ब्रेस्ट से कम पीना प्रीफर करता है, तो उसके वजह से एक ब्रेस्ट की जो साइज़ है वो बढ़ जाती है और दूसरे ब्रेस्ट की साइज़ है वो कम हो जाती है। ये जो है ये ठीक हो सकता है प्रॉपर एक्सरसाइज की वजह से, प्रॉपर टोनिंग एक्सरसाइज होता है। आप चाहे तो नेट पे बहुत सारे अवेलेबल है वो देख सकते हैं, या फिर मैं इसके ऊपर स्पेशल वीडियो बना दूंगी तो आप वो भी देख सकते हैं। तो इससे आपका जो ब्रेस्ट साइज जो बढ़ गया है वो टोन में आने में हेल्प हो जाएगा। फ्रेंड्स, आज का वीडियो जो है पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड रिलेटिव के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज का वीडियो यहीं तक था, होप सो अच्छा लगा रहेगा। चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं pihu prince, यहाँ तक वीडियो देखा है तो धन्यवाद। चलिए बाय।